पिस्ट तैंने है घल। है हलो फ्रेंड्स वेलकम टु एजीलर्निंग 700 आज मैं आपको बताऊंगा एट्मिनिस्ट्रिटिव के बारे में तोmann स्क्रेटिव एक्सपेंसिड क्या होते हैं तो आपको समझ में आएगा अच्छी तरह से effectively run करना business को क्या होता है इसके लिए आप मेरी दुसरी वीडियो भी देख सकते हैं जिसमें मैंने efficiency और effectiveness के बारे में कुछ बताया है लेकिन इस वीडियो में भी मैं आपको थोड़ी बहुत detail बताता हूँ तो effectively यानि smoothly business को run करना उसके लिए कुछ expenses आते हैं उनको administrative expenses का जाता है for example payment है जैसे utility bill की जैसे electricity, gas के जो bill आते हैं वो utility bills के लाए जाते हैं उनकी payment को भी administrative expenses में शामिल के जाता है payment of rent है बिल्डिंग वगरा है अगर किसी office की तो उसका जो किराया है उसके expenses को भी administrative expenses का जाता है salaries of employees, employees ही जाहरी बाते काम करता है employees के बगर तो कोई office run नहीं कर सकता, कोई company नहीं चल सकती तो जो employees की salary है वो administrative expenses में जातेगी, general office expenses होते हैं वो भी इसमें जाते हैं auto repair और maintenance आती है office equipment की जितने भी आलात है, for example computer है उसकी repair का खर्चा आगया, maintenance का खर्चा आगया, machinery लगी होई है, अगर किसी कहीं पर production हो रही है उनकी repair और maintenance है, इसके लाबा vehicles है, गाडियां वगरा है तो यह सारी चीज़े जो है वो effectively चलाती है business को, business जो है smoothly run करता है अगर यह expenses नहीं होंगे इन सब चीज़ों पर, for example, अगर maintenance वगरा नहीं होगी, equipments की तो equipments जो है, वो सही तरह चलेंगे नहीं, और सही तरह जब equipments नहीं चलेंगे, तो फिर इस तरह business की जो effectiveness है, उसमें कमी आती चली जाएगी तो यह थी आपके सामने administrative expenses की कुछ detail, अगर अभी भी आपको कोई confusion ने नीचे comment जबर कीजिए, अपने valuable suggestion दीजिए, यह वीडियो अच्छे लगी तो इस channel को subscribe कीजिए और इस video को share कीजिए, thanks for watching